नमस्कार, गुड आफ्टरनून, सत श्री अकाल, आदाब, कैसे हो आप सब। मैं Sagar Maurya YCT books official YouTube channel पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज पुनः geography, भारत का भूगोल, भारत की आकृतिक प्रदेश के अंतर्गत भारत की आंतरिक पहाड़ियां और भारत के प्रमुख पासेस। इससे पहले की क्लास में मैं भारत के उत्तर भारत के, खासकर उत्तर भारत के हिमालय पर्वत का विस्तृत वर्णन लेके आया था। आज की क्लास में हमारे दो टॉपिक हैं, भारत की आंतरिक पहाड़ियां और भारत प्रायद्वीपीय भारत के बीच सीमा रेखा बनाती हुई पहाड़ियां और उनके पासेस। तो हम बढ़ते हैं अपने क्लास में भारत की आंतरिक पहाड़ियों में। पहले देखते हैं भारत की आंतरिक पहाड़ियां। ये रहा हमारा भारत का मैप। आंतरिक पहाड़ियों के अंतर्गत पहले जो है अरावली, ये अरावली की श्रेणी है। पहली अरावली की श्रेणी, अरावली की श्रेणी अरावली श्रेणी, अरावली की श्रेणी ये दिल्ली से स्टार्ट होती है, दिल्ली से शुरू होकर गुजरात के पालनपुर, पालनपुर गुजरात में है, गुजरात। अरावली की श्रेणी जो है ये भारत की प्राचीनतम अवशिष्ट पर्वत श्रेणी है और साथ ही साथ ये दिल्ली से स्टार्ट होके दिल्ली में अरावली को, दिल्ली की पहाड़ी और राजस्थान के राजस्थान के जयपुर में इसको जगवा, और इसी की अगर देखें तो इस पे दो एक दर्रा है जो दो भूभागों को कनेक्ट करता है, ये इसके गोरम दर्रा कहते हैं, गोरम दर्रा। ये गोरम दर्रा मेवाड़ मेवाड़ और मारवाड़ को जोड़ता है, मारवाड़ को जोड़ता है। अब यहीं पे बात करें अरावली की सबसे ऊंची चोटी, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि सर्वोत्तम चोटी इसकी गुरु शिखर, गुरु शिखर यहां लिखता हूं मैं, सर्वोच्च चोटी, Highest peak, Highest peak इसकी है गुरु शिखर, गुरु शिखर। ये गुरु शिखर ये आबू पर्वत में स्थित है, आबू पर्वत में, ये आबू पर्वत में स्थित है, आबू पहाड़ी। आबू पहाड़ी अरावली श्रेणी का ये एक भूभाग है। अरावली श्रेणी में कई पर्वत पहाड़ियां, जिनमें से ये आबू पर्वत, आबू पर्वत में ही भारत की दूसरी सबसे बड़ी सौर मंड-, सौर ऊर्जा से बनने वाली, जिसको कुकिंग के क्षेत्र में यूँ कहूँ कि कुकिंग के क्षेत्र में ये एक जैन जैनियों का तीर्थ स्थल भी है। और साथ ही साथ अवशिष्ट पर्वत ये भारत का है। और इसी के आगे बढ़ते हैं, भारत की प्राचीनतम पहाड़ियों में एक है विंध्याचल। विंध्याचल भारत के आंतरिक पहाड़ी कहलाती है। अब आगे बढ़ते हैं, दूसरी पहाड़ी का नाम है विंध्य, विंध्याचल, विंध्याचल पर्वत। विंध्याचल में हम हमें देखने में लगता है कि ओवरऑल ये विंध्याचल पर्वत है, लेकिन विंध्याचल इस पे तीन पहाड़ियों का सर, एक विंध्य पहाड़ी और भांडेर और कैमूर। ये रहा विंध्य, विंध्य पर्वत।
विंध्याचल पर्वत, ये ओवरऑल को विंध्याचल पर्वत कहते हैं। और इस पे ये है विंध्य पहाड़ी, इसको कहते हैं विंध्य, विंध्य पहाड़ी, विंध्य पहाड़ी। और विंध्य पहाड़ी के साथ साथ ये भांडेर की पहाड़ी, नेर पहाड़ी, और ये है कैमूर पहाड़ी, कैमूर, कैमूर की पहाड़ी। ओके, विंध्य जो है, विंध्य पर्वत, विंध्य पहाड़ी और भांडेर, भांडेर के साथ साथ और कैमूर, कैमूर, ये तीन पहाड़ियों का समूह को विंध्याचल पर्वत कहते हैं। ये उत्तर भारत को दक्षिण भारत से सेपरेट करता है। इसके उत्तर में ये उत्तर भारत हो गया, उत्तर, और ये दक्षिण, दक्षिण भारत। और साथ ही साथ सबसे इंपॉर्टेंट इस पे दो प-, दो पठार, एक है मालाबार का पठार और भांडेर का पठार, और साथ ही साथ और बघेलखंड का पठार। अब बात आ रही है विंध्याचल पहाड़ी की, तो यहीं पे इनसे जुड़े हुए पहाड़ों के पठारों की बात कर लें। ये है मालवा का पठार, इसको कहते हैं मालवा का पठार, मालवा का पठार। और ये रहा भांडेर का पठार, भांडेर पठार। और ये है हमारा बघेलखंड का पठार, खंड का पठार। ओके, अब यहीं पे देखिए, इसके जो है विंध्याचल पर्वत के दक्षिण से ये नर्मदा नदी प्रवाहित होती है, नर्मदा नदी प्रवाहित होती है। और अब आगे बढ़ते हैं, दो पहाड़ियां हमने देखा, अरावली की श्रेणी और दूसरी पहाड़ी विंध्याचल पहाड़ी। अब यहीं पे बढ़ते हैं तीसरी और सबसे महत्वपूर्ण, जिसको कहते हैं, अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं इससे, सतपुड़ा पहाड़ी, सतपुड़ा पर्वतमाला, सतपुड़ा पर्वतमाला। अब सतपुड़ा पर्वतमाला ये भी विंध्याचल की तरीके है, केवल एक पहाड़ी को ही पर्वत नहीं बोलते, ये भी तीन पहाड़ियों का एक समूह है, सतपुड़ा, महादेव और मैकाल रेंज। मैप के द्वारा चलते हैं हम। ये पूरे क्षेत्र को, पहाड़ी क्षेत्र को सतपुड़ा पर्वतमाला कहते हैं, सतपुड़ा पर्वतमाला माला कहते हैं। ओके, इस पे है, ये है सतपुड़ा पहाड़ी, सतपुड़ा पहाड़ी, और ये रही महादेव की पहाड़ी, महादेव की पहाड़ी, और ये मैकाल रेंज, मैकाल श्रेणी, ये मैकाल श्रेणी, सतपुड़ा, महादेव और मैकाल श्रेणी। सतपुड़ा पर्वत ये एक ब्लॉक पर्वत है। ब्लॉक पर्वत का मतलब ये होता है कि दो पहाड़ियां, एक पहाड़ी के दोनों तरफ भ्रंश घाटी का होना। जैसे ये रही पहाड़ी, ये रही पहाड़ी, इधर भी भ्रंश और इधर भी भ्रंश, इसको कहते हैं ब्लॉक पर्वत। ये भ्रंश घाटी और ये भ्रंश घाटी और ये पहाड़ी है, इसको कहते हैं ब्लॉक पर्वत, ब्लॉक पर्वत। ओके, अब ये ब्लॉक पर्वत का सबसे महत्वपूर्ण और सबसे इंपॉर्टेंट उदाहरण सत, हमारा सतपुड़ा पर्वतमाला। और अब इसकी अगर बात करें, सबसे ऊंची चोटी की बात करें, धूपगढ़, जो महादेव, महादेव पहाड़ी की धूपगढ़, ये Highest peaks है, धूपगढ़। धूपगढ़ सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी है, ये Highest peak चोटी धूपगढ़। धूपगढ़ महादेव पहाड़ी की तो सर्वोत्तम या सबसे ऊंची चोटी है। और यहीं पे देखें मैकाल रेंज की सबसे ऊंची चोटी अमरकंटक। अमरकंटक, अमरकंटक से ही तीन नदियां, अमर अमरकंटक से दो नदियां और मैकाल से, अगर अक्सर अक्सर आप एग्जाम में कंफ्यूजन क्रिएट करता है कि सोन नदी और नर्मदा नर्मदा नदी और साथ ही साथ महादेव नदी, ये तीनों किस श्रेणी से निकलती हैं। अगर श्रेणी की बात करें तो वो है हमारा मैकाल रेंज, मैकाल पहाड़ी। अगर चोटी की बात करें तो अमरकंटक से केवल दो नदियां निकलती हैं, एक सोन नदी और दूसरी है नर्मदा नदी। महादेव नदी अमरकंटक से निकलती है, लेकिन वो मैकाल रेंज से निकलती है, लेकिन अमरकंटक से नहीं निकलती है। तो अमरकंटक से दो नदियां निकलती हैं, नर्मदा एंड सोन नदी। और मैकाल श्रेणी की बात करें, मैकाल श्रेणी यह है अमरकंटक, यहीं से सोन नदी निकलती है और उत्तर पूर्व की तरफ बहती है। सोन नदी ये पटना के समीप जाके गंगा नदी में मिल जाती है, पटना में। अब यहीं से नर्मदा नदी निकलती है जो पूरब से ले पश्चिम की ओर प्रवाहित होती है, भ्रंश घाटी में बहती हुई ये नर्मदा नदी। और मैकाल श्रेणी से महादेव नदी निकलती है, महानदी।
तो ये अक्सर कंफ्यूजन क्रिएट करता है, जिस कारण ये तीन नदियां हैं। अब यहीं पे बढ़ते हैं मैकाल रेंज। मैकाल रेंज की बात करें तो अमरकंटक, अमरकंटक सतपुड़ा पर्वत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी। और आगे बढ़ते हैं, यहीं पे एक है आसीरगढ़, आसीरगढ़ का दर्रा। इसको जो है दक्षिण भारत का, दक्षिण भारत का द्वार कहते हैं, दक्षिण भारत का द्वार कहते हैं, द्वार कहते हैं। अब हम बढ़ते हैं एक मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, धुआंधार जलप्रपात। धुआंधार जलप्रपात नर्मदा नदी पर, यह सतपुड़ा पर्वतमाला पे स्थित है। जलप्रपात मध्य प्रदेश में स्थित है, एमपी में स्थित है। ये रही हमारी भारत की आंतरिक पहाड़ी। और साथ अब बढ़ते हैं हम भारत, दक्षिण भारत की महत्वपूर्ण पहाड़ियों, जिसपे पश्चिमी घाट पर्वत और साथ ही साथ पूर्वी घाट पर्वत। ये रहा हमारा प्यारा भारत और ये पश्चिमी घाट पर्वत। और यहीं से ये नीलगिरी की घाट, इसको कहते हैं नीलगिरी की घाट। यहीं से पूर्वी घाट पर्वत का उद्गम होता है, पूर्वी घाट पर्वत। पूर्वी घाट पर्वत नीलगिरी को उद्गम केंद्र भी बोल सकते हैं और साथ ही साथ इसको मिलन बिंदु भी बोल सकते हैं। तो हम पहले अपने पश्चिमी घाट पर्वत से चर्चा करते हैं।
पश्चिमी घाट पर्वत, इसको सह्याद्री भी कहते हैं। अक्सर क्वेश्चन में और बुक में मिल जाएगा सह्याद्री किसको कहते हैं, तो पश्चिमी घाट पर्वत को ही सह्याद्री कहते हैं। सह्याद्री इसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, उत्तरी सह्याद्री, मध्य सह्याद्री और दक्षिणी सह्याद्री। उत्तरी सह्याद्री, और दूसरा मध्य सह्याद्री और तीसरा है दक्षिणी सह्याद्री। ये तापी नदी, तापी नदी सतपुड़ा पर्वतमाला के दक्षिण में तापी नदी प्रवाहित होती है। तापी नदी से लेके कन्याकुमारी के लास्ट छोर तक, कन्याकुमारी तक ये पश्चिमी घाट पर्वत माला कहलाता है। और इसकी लंबाई की बात करें, ये 1600 किलोमीटर। अब भारत में हिमालय पर्वत के बाद दूसरी सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है, 1600 किलोमीटर। और भारत की, भारत में दूसरी सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है। और अब बात करते हैं हम अपने उत्तरी सह्याद्री। उत्तरी सह्याद्री ये तापी नदी से लेके गुजरात गोवा में 16 डिग्री उत्तरी अक्षांश, जो मालप्रभा नदी का उद्गम केंद्र है, 16 डिग्री नॉर्थ उत्तरी सह्याद्री। उत्तरी सह्याद्री की बात करें, ये तापी नदी नदी से लेकर 16 डिग्री उत्तरी अक्षांश अक्षांश तक, और ये 16 डिग्री ये मालप्रभा नदी का उद्गम केंद्र, मालप्रभा नदी।
उद्गम केंद्र के नजदीक है। तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से भी बन जाता है, कभी कभार पूछ लेता है कि मालप्रभा नदी का उद्गम केंद्र कहाँ पे स्थित है, तो गोवा के, गोवा में स्थित है। और ये मालप्रभा नदी गोवा में प्रवाहित होने सबसे महत्वपूर्ण नदी। तो अब बात करते हैं इसकी उत्तरी सह्याद्री की सबसे ऊंची चोटी की बात करें तो इसकी सबसे ऊंची चोटी है कालसूबाई चोटी, कालसूबाई, ये कालसूबाई। ओके, अब बढ़ते हैं हम अपने मध्य सह्याद्री। मध्य सह्याद्री पर्वतमाला में ये 16 डिग्री से लेके 16 डिग्री उत्तरी अक्षांश, अक्षांश से लेके पालघाट दर्रा तक, पालघाट दर्रा तक, पालघाट दर्रा नीलगिरी और अन्नामलाई। पालघाट दर्रे की बात करें तो ये नीलगिरी और अन्नामलाई के बीच में। अभी आगे हम पासेज और दर्रों के बारे में भी बात करेंगे, तो इस पर हम पूरा डीपली इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो उत्तरी, ये उत्तरी सह्याद्री, मध्य सह्याद्री। अब मध्य सह्याद्री की अगर आ, सबसे ऊंची चोटी की बात करें, कुद्रेमुख, कुद्रेमुख ये दक्षिण भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है, मध्य सह्याद्री इसकी सबसे ऊंची चोटी कुद्रेमुख। कुद्रेमुख दक्षिण भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है।
दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। इसकी ऊंचाई की बात करें, ये 1812 मीटर, लगभग 1812 मीटर के आसपास इसकी ऊंचाई है। और अन्य चोटी की बात करें, पुष्पगिरी, ये भी पुष्पगिरी भी मध्य सह्याद्री की चोटी है। पुष्पगिरी, पुष्पगिरी से ही कावेरी नदी, कावेरी नदी निकलती है। कावेरी नदी का उद्गम स्रोत पुष्पगिरी पहाड़ी है। और मध्य सह्याद्री में ही नीलगिरी पर्वत, नीलगिरी पर्वत, नीलगिरी पर्वत, ये एक स्थलाकृत गांठ है। स्थलाकृति गांठ, स्थलाकृति गांठ का मतलब है ये ये गांठ हो गई, इसे इधर भी एक पर्वत श्रेणी और इससे भी जुड़ा हुआ एक पर्वत श्रेणी, और यहीं से पूर्वी घाट, पूर्वी घाट पर्वतमाला का मिलन बिंदु भी कह सकते हैं और उद्गम केंद्र भी कह सकते हैं। तो हम आते हैं नीलगिरी पे। नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी, चोटी की बात करें तो ये है डोडा बेटा, डोडा बेटा, डोडा बेटा दक्षिण भारत की दूसरी सबसे Highest peak. तो एक थोड़ा करेक्शन करिएगा, अभी मैंने आपको बताया कुद्रेमुख, कुद्रेमुख ये सह्याद्री पश्चिमी घाट की दूसरी सबसे, पश्चिमी घाट में मध्य सह्याद्री की या तो पश्चिमी घाट पर्वत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। और डोडा बेटा नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी के साथ साथ दक्षिण भारत की सेकेंड Highest peaks है।
Highest peak है। और साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान की बात करें, अक्सर 2017 के RO ARO के पेपर में डायरेक्ट ये पूछा गया था कि साइलेंट साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान यह भी नीलगिरी में ही स्थित है। राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय उद्यान यह नीलगिरी पर्वत पर्वत श्रेणी में ही स्थित है। और डोडा बेटा की अगर ऊंचाई की बात करें तो इसकी ऊंचाई लगभग दो हज़ार छह सौ सैंतीस मीटर, दो हज़ार छह सौ सैंतीस मीटर। अब आगे बढ़ते हैं, आगे है दक्षिण सह्याद्री। दक्षिण सह्याद्री, दक्षिण सह्याद्री में तीन पहाड़ियां आती है, अन्नामलाई, अन्नामलाई और दूसरी है कार्डेमम, कार्डेमम श्रेणी और तीसरी है नागरकोयल। नागरकोयल, नागरकोयल, नागरकोयल और कार्डेमम के बीच में एक घाट, घाट है सेनकोटा दर्रा, महत्वपूर्ण दर्रा है। ये अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है, खासकर RO ARO के एग्जाम में, क्योंकि वहाँ पे स्टेट पीसीएस का जो भी एग्जाम है उस पर direct point to point question बनते हैं। सेनकोटा और अन्नामलाई और नीलगिरी के बीच में पालघाट दर्रा। तो अब यहाँ पे देखिए अन्नामलाई, अन्नामलाई की पहले बात करें तो अन्नामलाई की सबसे ऊंची चोटी की बात करें तो अन्नामुडी, अन्नामुडी की लगभग ऊंचाई है दो हज़ार छह सौ पंचानवे मीटर, जो दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी, सबसे ऊंची चोटी।
दो हज़ार छह सौ पंचानवे मीटर। ये दक्षिण भारत की दूसरी सबसे ऊंची, दक्षिण भारत की सबसे Highest peaks, सबसे ऊंची चोटी। और दूसरी सबसे ऊंची चोटी है डोडा बेटा। अब इसी के बाद जो है एक चीज और इंपॉर्टेंट अन्नामलाई के बारे में कि अन्नामलाई की जो Highest peaks है अन्नामुडी, अन्नामुडी के दक्षिण से ही पालनी पहाड़ी की शुरुआत होती है। ये रही अन्नामलाई और ये Highest peaks अन्नामुडी, अन्नामुडी के दक्षिण से पालनी पहाड़ी, पालनी पहाड़ी स्टार्ट होती है। और अन्नामलाई के दक्षिण में नागर, ये कार्डमम पहाड़ी, कार्डमम के दक्षिण में नागरकोइल, कार्डमम, और ये है नागरकोइल। अब हम एक मैप में देखते हैं, ये तापी नदी हो गई और ये 16 डिग्री नॉर्थ अक्षांश, इसको कहते हैं उत्तरी सह्याद्री, और ये है मध्य सह्याद्री, मध्य सह्याद्री। और ये नीलगिरी श्रेणी, नीलगिरी, ये पालघाट दर्रा, पालघाट दर्रा के दक्षिण से स्टार्ट होती है दक्षिण सह्याद्री।
दक्षिण सह्याद्री, दक्षिण सह्याद्री में अन्नामलाई, कार्डमम और नागरकोइल, तीन श्रेणियां हैं। और यहीं से पालनी साइड, पालनी श्रेणी और कार्डमम और नागरकोइल के बीच में सेनकोटा दर्रा और नीलगिरी से ही पूर्वी पहाड़ी, पूर्वी पहाड़ी की शुरुआत या मिलन बिंदु कह सकते हो। पूर्वी पहाड़ी में कई हैं, एक आता है सेलम की पहाड़ी और एरा, एरा मल, वे, वेलिकुंडा और शेषांचल आदि पहाड़ियाँ। पूर्वी पहाड़ी जो है पश्चिम पहाड़ी की अपेक्षा कम ऊंचाई है, क्योंकि ये इनका सबसे ज़्यादा नदियों के द्वारा अपरदन किया गया, जैसे कि एक ये श्रेणी पर्वतमाला के तरीके देखने में एहसास नहीं होता। शेषांचल, शेषांचल पहाड़ी और वेलिकुंडा, नल्लामलाई, ये, ये तीन श्रेणी तेलंगाना में स्थित हैं। और साथ ही साथ जिन गद्दा और महेंद्रगिरी ये उड़ीसा में स्थित हैं। तो ये रही हमारे प्रायद्वीपीय भारत और दक्षिण भारत की कुछ महत्वपूर्ण पहाड़ियाँ। अब हम बढ़ते हैं उत्तर भारत की, उत्तर पूर्वी भारत में। अभी इससे पहले उत्तर भारत, फिर दक्षिण भारत और साथ ही साथ भारत की आंतरिक पहाड़ियों के बारे में चर्चा हुई। अब आगे बढ़ते हैं उत्तर पूर्वी भारत की। उत्तर पूर्वी भारत प्रमुख पहाड़ियाँ। उत्तर पूर्वी भारत की प्रमुख पहाड़ियों में सबसे पहले पहाड़ी है हमारी, हम स्टार्ट करते हैं अरुणाचल प्रदेश से। अरुणाचल, असम, मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय। और स्टार्टिंग में अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल में डाफला, मिरी, आबोर, मिशमी और पटकाई बूम, ये श्रेणियाँ असम, अरुणाचल प्रदेश में स्थित हैं। और नागालैंड में नागा पहाड़ी और मणिपुर में मणिपुरी पहाड़ी और मिजो, मिजोरम में मिजो पहाड़ी के नाम से जानी जाती है। और ये जितनी पहाड़ियाँ पटकाई बूम, डाफ, डाफला, पटकाई बूम, मिरी, मिशमी और ये नागा पहाड़ी, मिजो पहाड़ी, मणिपुर, ये बृहद हिमालय या यूं कहूँ हिमालय का ही एक दक्षिणी स्वरूप है जो छोटी छोटी पहाड़ियों में विघटित हो गया है। और असम की बात करें, असम में दो पहाड़ी, बरेल और मिकिर। और मेघालय की बात करें, गारो, खासी, जयंतिया, ये तीन प्रमुख पहाड़ियां हैं। मैप में देखिए, ये रहा एक ब्रीफ उत्तर पूर्वी भारत का मैप। ये अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल में ये डाफला पहाड़ी, डाफला, ये मिरी, आबोर, सॉरी आबोर, और ये मिरी, और ये है मिशमी, मिशमी पहाड़ी, और ये रही पटकाई बूम, पटकाई बूम। डाफला, आबोर और मिरी और मिशमी ये पूरी तरीके से अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। लेकिन पटकाई बूम भारत और म्यांमार के बीच सीमा रेखा का भी काम करता है। और नागालैंड में नागा पहाड़ी, नागा पहाड़ी, मणिपुर में मणिपुर की पहाड़ी, मणिपुर पहाड़ी, और मिजोरम में इसको कहते हैं मिजो पहाड़ी, मिजो पहाड़ी, और त्रिपुरा में त्रिपुरी पहाड़ी, त्रिपुरी पहाड़ी। और असम की बात करें, बारेल, और यह है मिकिर, मिकिर, मिकिर पहाड़ी, और गारो, खासी और जयंतिया। अरुणाचल की प्रदेश की पहाड़ी में डाफला, डाफला, और दूसरी है आबोर, आबोर की पहाड़ी, और मिरी, मिरी के बाद आती है मिशमी, और आबोर और मिशमी के बीच में एक नदी बहती है सुबनगिरी, सुबनसिरी, इस पहाड़ी के मिरी और आबोर के बीच में सुबनसिरी नदी प्रवाहित होती है और आबोर और मिसमी के बीच में नदी दिहांग नदी, मिसमी दिहांग नदी, ये मिसमी और आबोर के बीच में प्रवाहित होती है। अब मिसमी को दो भागों में डिवाइड करती है दिबांग नदी, दो भागों में डिवाइड करती है। और गारो खासी जयंतिया, अब भारत का सबसे ज़्यादा अगर एक क्षेत्र मा, मासिनराम, जहाँ सबसे ज़्यादा मात्रा में वर्षा होती है, वो जयंतिया पहाड़ी के, के बीच में स्थित मासिनराम में। तो ये रही एक छोटी सी ब्रीफ क्लास पहाड़ी, भारत की महत्वपूर्ण पहाड़ियाँ। अब बात करते हैं हम दर्रों की, प्रमुख दर्रे, भारत में स्थित प्रमुख दर्रों की बात। प्रमुख दर्रे या पास, पास या ला, ला भी कहते हैं। स्थानीय भाषा में पास या दर्रों को ला कहते हैं। अब आगे बढ़े उससे पहले पास या दर्रा किसको कहते हैं, इसकी जानकारी होना सबसे जरूरी। दर्रा एक प्राकृतिक संरचना जो ऊपर से खुली हुई और दो पहाड़ों के बीच में एक प्राकृतिक रास्ता होता है, ये पास या दर्रा। और एक चीज कंफ्यूजन अक्सर पूछ अक्सर कंफ्यूजन क्रिएट करता है दर्रा और टनल में।
टनल या सुरंग, इस पे अक्सर अंतर कभी कभार पूछ पूछ लेता है या अक्सर किताब में मिल जाता है। ये दर्रा जो है ऊपर, दर्रे का ऊपरी भाग ओपन होता है, खुला हुआ होता है, ये प्राकृतिक रास्ता है। टनल पहाड़ पहाड़ों को काट कर जो बनाया जाता है उसको टनल या सुरंग कहते हैं। ये चारों ओर से पहाड़ से घिरा होता है, ये क्लोज होता है। तो अब हम बढ़ते हैं अपने भारत के प्रमुख दर्रों में, उत्तर से बढ़ते हैं जम्मू कश्मीर और लद्दाख से। तो पहला जो प्रमुख दर्रा है बाबूसार। बाबूसार भारत और अफगानिस्तान के बीच में है, जो इस वक्त पीओके में स्थित है। बाबूसार ये पीओके और अफगानिस्तान के बीच में है, अफगानिस्तान के बीच में है। और आगे बात बात करें एक बुर्जिल दर्रा, दूसरा सबसे महत्वपूर्ण दर्रा बुर्जिल दर्रा, ये वर्तमान में लद्दाख के अंतर्गत आता है, जो पीओके में स्थित है, और ये गिलगित को श्रीनगर से जोड़ता है। बुर्जिला ये पीओके लद्दाख में स्थित है और ये गिलगित को श्रीनगर से जोड़ता है, श्रीनगर से जोड़ता है। और यहीं पे तीसरा जो है दर्रा हमारा देखिए पीर पंजाल। पीर पंजाल दर्रा ये लघु हिमालय में स्थित है, पीर पंजाल श्रेणी में। और ये इसी के निकट शोपियां शहर, जो सेबों की घाटी के लिए, सेबों की घाटी जिसको बोला जाता है, या यूं कहो जो सेबों के लिए प्रसिद्ध है, पीर पंजाल ये लघु हिमालय में, लघु हिमालय के पीर पंजाल श्रेणी में।
श्रेणी में स्थित है। और इसी में दो तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट बानिहाल दर्रा से पहले पीर पंजाल के कई कुछ प्रमुख तथ्य देखें तो इसके दक्षिण में सूफिया शहर स्थित है, जिसे सेबों की घाटी कहा जाता है, सेबों की घाटी कहा जाता है। और ये जम्मू को कश्मीर घाटी से जोड़ता है। अगर बात करें दो शहरों की तो ये जम्मू को कश्मीर घाटी से जोड़ता है, कश्मीर घाटी से जोड़ता है। अब हम बढ़ते हैं अपने आगे। अगला है बानिहाल दर्रा। बानिहाल दर्रा ये भी पीर पंजाल, जम्मू कश्मीर में पीर पंजाल श्रेणी जो लघु हिमालय का पार्ट है वहाँ स्थित है। और साथ ही साथ ये कश्मीर घाटी को, अगर दो शहरों की बात करें कि ये दर्रा किसको जोड़ता है, कश्मीर घाटी को शेष भारत से जोड़ता है। और यहीं पे जवाहर टनल, जिसका 1956 में निर्माण किया गया था, जवाहर टनल स्थित है। जवाहर टनल के नीचे दक्षिण में काजीगुंड, बान, बानिहाल काजीकुंड रेल सुरंग स्थित है, जो भारत की सबसे लंबी रेल सुरंग, इसकी लंबाई जो है 11 किलोमीटर के आसपास है। और एक बारह महीना चलने के लिए, क्योंकि कुछ महीने ऐसे जब ज़्यादा बर्फबारी हो जाती थी तो जवाहर टनल क्लोज कर जाता, तो जिससे जिसके कारण कश्मीर घाटी पूरे भारत से, शेष भारत से कहें तो कट ऑफ हो जाता था। उससे बच बचने के लिए डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल का निर्माण किया गया था, जहां से नेशनल हाईवे 44 गुजरता है। इसकी बात करें, ये पीर पंजाल श्रेणी में आता है, कश्मीर घाटी को शेष भारत से जोड़ता है, भारत से जोड़ता है। और यहीं पे जवाहर टनल का निर्माण किया गया था।
उन्नीस सौ छप्पन में। याद रखिएगा, ये इस डेट को कभी कभार पूछ लेता है कि जवाहर टनल का निर्माण कब किया गया था, वो उन्नीस सौ छप्पन में है। और यहीं पे बानिहाल काजीकुंड, काजीकुंड रेल सुरंग सुरंग का निर्माण किया गया था। ये भारत की भारत की सबसे लंबी रेल सुरंग रेल सुरंग सुरंग है। इसकी लंबाई ग्यारह किलोमीटर, नोट डाउन कीजिएगा इसको। और बानिहाल दर्रे के दक्षिण में ही कम ऊंचाई पे, यूं कहोगे कम ऊंचाई पे डॉक्टर श्यामा प्रसाद श्यामा प्रसाद मुखर्जी सड़क टनल का निर्माण दो हज़ार ग्यारह में स्टार्ट हुआ हुआ था और दो हज़ार सत्रह में पूरा कर लिया गया था। और ये इसकी बात करें, इसकी लंबाई जो है नौ किलोमीटर, जो भारत की दूसरी सबसे, ये ग्यारह किलोमीटर, काजीकुंड रेल सुरंग ग्यारह किलोमीटर और डॉक्टर श्यामा प्रसाद सड़क सुरंग ये नौ किलोमीटर। दो हज़ार सत्रह तक जब यह बनके तैयार हुई थी उस वक्त भारत की सबसे लंबी सड़क सुरंग का दर्जा इसी को प्राप्त, लेकिन अब प्रेजेंट टाइम में यह दूसरी सबसे लंबी सड़क सुरंग है। और यहीं से नेशनल हाईवे चौवालीस गुजरता है। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले दर्रे पे, काराकोरम। काराकोरम मैप पे देखते हैं पहले।
ये बाबूसर जो अभी मैंने आपको इससे पहले बताया, ये बाबूसर, बाबूसर, और ये रहा बुर्जिल दर्रा, और ये पीर पंजाल, और पीर पंजाल के दक्षिण में ये बानिहाल दर्रा, और ये रहा काराकोरम, काराकोरम, और ये जोजिल दर्रा, जोजिला। ये जम्मू कश्मीर और लद्दाख के कुछ प्रमुख दर्रों की बात है। और जोजिला दर्रा ये लद्दाख श्रेणी में स्थित है, लद्दाख श्रेणी में, लद्दाख श्रेणी में स्थित है। और साथ ही साथ यहां से नेशनल हाईवे वन गुजरता है, नेशनल हाईवे वन गुजरता है। और ये लेह और ये श्रीनगर को लेह से जोड़ता है, श्रीनगर को लेह से जोड़ता है। तो यहीं पे बात करें, एक खारदुंग दर्रा, दर्रा, ये खारदुंग दर्रा, खारदुंग, ये भी लद्दाख में स्थित है, लद्दाख में स्थित है। और ये कुछ इंपॉर्टेंट जम्मू कश्मीर और लद्दाख के दर्रों की बात हुई। अब हम बढ़ते हैं हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में तीन प्रमुख दर्रे हैं, एक शिव किला और रोहतांग और बारालाचा, तीन प्रमुख, जिसमें से सबसे पहले है बारालाचा हिमाचल के, जम्मू कश्मीर के हो गए, अब हिमाचल प्रदेश। बारालाचा, ये बारालाचा मनाली को मंडी लेह से जोड़ लेह से जोड़ता है और ये जास्कर श्रेणी में स्थित है। यहाँ से गुजरता है नेशनल हाईवे थ्री, ये जास्कर श्रेणी का पार्ट है, श्रेणी में स्थित है और नेशनल हाईवे थ्री गुजरता है। और आगे बढ़ते हैं, इसके जो दक्षिण में आते हैं, दक्षिण में रोहतांग दर्रा, रोहतांग दर्रा, ये बारालाचा और ये है रोहतांग दर्रा, रोहतांग, रोहतांग, ये है बारालाचा और ये शिव किला, शिव किला। ये तीन प्रमुख दर्रे हैं, जिसमें से रोहतांग दर्रा, रोहतांग दर्रा ये भी मंडी और मंडी मनाली को लेह से जोड़ता है, लेह से जोड़ता है और ये पीर पंजाल श्रेणी का भाग है रोहतांग दर्रा। अभी इससे पहले जो बारालाचा, बारालाचा जास्कर श्रेणी में स्थित है, लेकिन रोहतांग दर्रा ये पीर पंजाल श्रेणी में स्थित है। और यहाँ से बात करें, पीर पंजाल श्रेणी में स्थित है और नेशनल हाईवे थ्री गुजरता है। ये लेह है और ये मंडी और यहीं पे मनाली, ये मनाली, मनाली स्थित है। और यहीं पे रोहतांग दर्रा, रोहतांग दर्रा अक्सर जब ज़्यादा बर्फबारी होती थी तो बंद हो जाता था, छः महीने के लिए बंद हो जाता था, जिसके कारण ये परेशानी होती थी और कि लेह और लद्दाख, खासकर जम्मू कश्मीर उस वक्त, क्योंकि जम्मू का लद्दाख भी जम्मू कश्मीर का ही एक पार्ट था, इस वक्त केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया, तो शेष भारत से कट जाता था। उससे बचने के लिए एक अटल टनल रोहतांग दर्रा के यहाँ पे नज़दीक अटल टनल का निर्माण किया गया। अटल टनल का निर्माण किया गया रोहतांग दर्रा के दक्षिण में कम ऊंचाई पर। ये मनाली से लेह राजमार्ग इसको कहते हैं। इसको अगर कहें मनाली लेह राजमार्ग, लेह राजमार्ग। और ये भारत को, भारत के जो जो दो प्रमुख घाटियां लाहौल और स्पीति को मनाली से ऐड करता है, जोड़ने का काम भी करता है। ये लाहौल और स्पीति घाटियां हैं, घाटियां हैं जो सर्दी के दिनों में शेष भारत से कट जाती थी। मनाली को लाहौल स्पीति की घाटी घाटी से जोड़ता है। ओके, अटल टनल का जो इसकी लंबाई है नौ दशमलव जीरो दो किलोमीटर। ये विश्व की सबसे लंबी सड़क राजमार्ग, विश्व का सबसे लंबा राजमार्ग है। और नेशनल हाईवे की बात करें, यहाँ से जो गुजरता है नेशनल हाईवे थ्री गुजरता है, और इससे जो है मनाली और लेह के बीच छियालीस किलोमीटर की दूरी कम हुई है। और यूँ कहूँ भारत का सबसे लंबा राजमार्ग अटल टनल से पास करता है, अटल टनल ही है। तो ये रही हमारे उत्तर, ये उत्तर हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश का एक और बचता है शिव किला। शिव किला तीसरा प्रमुख दर्रा, शिपकिला भारत और तिब्बत के बीच, तिब्बत के बीच स्थित है। और यहीं से इसके शिपकिला के दक्षिण से ही सतलज नदी भारत में प्रवेश करती है, भारत में प्रवेश करती है। और इसके साथ साथ अब बढ़ते हैं हम अपने आगे उत्तराखंड के। उत्तराखंड में कुछ प्रमुख दर्रे जिसपे है नीति दर्रा, माना दर्रा और धर्मा दर्रा, लिम्पियाधुरा और लिपुलेख। उत्तराखंड के कुछ प्रमुख दर्रे जिसपे से है पहला नीति दर्रा और दूसरा है माना दर्रा, तीसरा धर्मा दर्रा और लिम्पियाधुरा। और नेक्स्ट है लिपुलेख। लिपुलेख और और लिम्पियाधुरा यह भी कुछ समय पहले भारत और नेपाल के बीच चर्चा का विषय बनाए हुए थे, क्योंकि उन्नीस सौ बासठ के बाद से भारत लिपुलेख के पास अपनी भारतीय चौकी का निर्माण कर रखा था, तब नेपाल को कोई इस पर दिक्कत नहीं हुई थी। और अभी कुछ समय पहले ही नेपाल इस पर विरोध जाहिर जाहिर किया कि ये नेपाल का ही भाग है, जिस जिसके कारण ये सुर्खियों में काफ़ी रहा। और चित्र मानचित्र में देखिए, भारत के मानचित्र में कि भारत ये रहा हमारा उत्तराखंड का मैप। उत्तराखंड उत्तराखंड के सबसे उत्तर में माना दर्रा, माना दर्रा और ये नीति दर्रा। नीति दर्रा पूरी तरीके से उत्तराखंड में है, लेकिन माना दर्रा ये भारत और नेपाल के बीच, भारत और तिब्बत के बीच, तिब्बत के बीच है। और यहीं पे ये लिम्पियाधुरा, लिम्पियाधुरा ये भारत और तिब्बत के बीच में, तिब्बत के बीच में है। और इसके उत्तर उत्तर पूर्व में जाए, ये है लिपुलेख, लिपुलेख, लिपुलेख भारत, नेपाल और चाइना के बीच में, चीन के बीच में एक ट्राइलेटरल के रूप में है ये। और इसी के पास काला पानी, काला पानी, ये काला पानी स्थित है। और लिपुलेख जो अक्सर सुर्खियों में रहा, ये यहाँ पे दारचूला लिपुलेख सड़क निर्माण किया गया, जिसके कारण भारत की, भारत को अपने सैनिकों को चीन के बॉर्डर तक पहुंचाने में आसानी होती। इसी को लेकर विवाद भारत और नेपाल के बीच में शुरू हुआ था। और धर्मा दर्रा की बात करें, धर्मा दर्रा ये भी पूरी तरीके से उत्तराखंड में है। तो अभी हमने देखा कुछ दर्रे जम्मू का जम्मू कश्मीर है, लद्दाख के, और फिर उसके नीचे आए, उसके नीचे आए हम और हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश के बाद उत्तराखंड। अब बढ़ते हैं हम अपने भारत के दर्रों में सिक्किम, सिक्किम पहला नाकुला, नाकुला पास, दूसरा नाथुला और तीसरा है जेलेपला, और तीसरा है जेलेपला, जेलेपला पास। अब बात करें नक्श मैप पे देखें इसकी लोकेशन, ये रहा सिक्किम, सिक्किम के उत्तर में नाकुल, और ये रहा नाथुला दर्रा, और ये रहा शिपकिला, ओ जेलेपला, जेलेपला। और नाथुला जो है भारत और चाइना के बीच सबसे महत्वपूर्ण व्यापारिक मार्ग भी है ये। भारत और तिब्बत, तिब्बत में स्थित चुम्बी घाटी, चुम्बी घाटी तिब्बत में इसको जोड़ता है और भारत और चाइना के बीच व्यापार का प्रमुख प्रमुख मार्ग। और यहीं पे जेलेपला की बात करें, जेलेपला भी भारत और चुम्बी घाटी को जोड़ता है। यह भी एक व्यापारिक व्यापारिक मार्ग हुआ करता था जो उन्नीस सौ बासठ के बाद से बंद है। नाथुला उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के बाद से बंद कर दिया गया। अब पुनः 2016 में 2006 में इसको ओपन किया गया। 2006 में ओपन किया गया और इसी से भारत और चाइना के बीच में सबसे महत्वपूर्ण व्यापार, सबसे ज़्यादा व्यापार नाथुला से ही किया जाता है। और इसकी बात करें तो ये भारत का, भारत के पास ही ये स्थितियां भारत के पास में दिखाई देती हैं, लेकिन अगर नियंत्रण की बात करें तो नाथुला के बाद, नाथुला और नाकुला ये भारत के पास हैं, लेकिन जेलेपला में चाइना का अधिकार, चीन के अधीन है, चीन के अधीन है। और अब बढ़ते हैं हम अपने उत्तर भारत, उत्तर पूर्वी भारत में कुछ प्रमुख दर्रे, जिसपे है बोमडिला, ये अरुणाचल प्रदेश में है। और बोमडिला के बाद यांगयाप अरुणाचल और तिब्बत के बीच में सीमा रेखा का काम करता है या पास का रास्ते का पास रास्ते का निर्माण करता है। और दीफू और पाकसाऊ उत्तर पूर्वी राज्यों की बात करें, इस पे बोमडिला।
ये अरुणाचल प्रदेश में है। और दूसरा है दीफू, अरुणाचल प्रदेश में। ये भारत और तिब्बत को जोड़ता है, भारत और तिब्बत को जोड़ता जोड़ता है। और एक है यांगयाप, ये भारत भारत में अरुणाचल प्रदेश अरुणाचल प्रदेश में भारत और तिब्बत को जोड़ता है। और आगे बढ़े, एक है तुजू दर्रा। तुजू दर्रा तुजू दर्रा मणिपुर पहाड़ी में स्थित है, ये मणिपुर में मणिपुर में स्थित है। तो ये कुछ प्रमुख दर्रों की बात बात हुई। और यहीं पे देखें, इनकी लोकेशन देख लेते हैं थोड़ा। ये बोमडिला और ये है यांगसाओ, यांग दर्रा, और ये दीफू दर्रा और तुजू दर्रा मणिपुर में, तुजू दर्रा, और ये पाकसाओ, पाकसाओ। ये रहे भारत के उत्तर भारत और उत्तर पूर्वी भारत के प्रमुख पासेस। अब तीन पासेस और है, दो महाराष्ट्र में और एक केरल और केरल और तमिलनाडु की सीमा पर, और एक पूरी तरीके से केरल में। तो दक्षिण भारत के दर्रों की बात करें, इस पे पहला है थालघाट, दूसरा भोरघाट और तीसरा है पालघाट और चौथा सेनकोटा। सेनकोटा, जिसमें से पालघाट और भोरघाट, पालघाट नीलगिरी और अन्नामलाई के बीच पालघाट स्थित है और भोरघाट और थालघाट ये महाराष्ट्र में। थालघाट की बात करें, थालघाट मुंबई और ये रहा भारत का मैप, ये थालघाट, थालघाट ये मुंबई नासिक को जोड़, मुंबई से नासिक को जोड़ता है और यहीं से मुंबई और कोलकाता राजमार्ग गुजरता है। और नेशनल हाईवे की बात करें, नेशनल हाईवे 160 गुजरता है मुंबई टू कोलकाता। और नेशनल हाईवे की बात करें, नेशनल हाईवे 160 और इसी के दक्षिण में यह है भोरघाट। भोरघाट ये मुंबई को पुणे से जोड़ता है, मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे यहीं से गुजरता है। और नेशनल हाईवे की बात करें, नेशनल हाईवे 703 और इसी के बाद बात करें पालघाट, पालघाट ये रही पालघाट के उत्तर में नीलगिरी की पहाड़ी और दक्षिण में अन्नामलाई की पहाड़ी। पालघाट दर्रा, पालघाट दर्रा ये कोची को सेलम से जोड़ता है और कोची से चेन्नई जाने वाला नेशनल आ, नेशनल या राष्ट्रीय राजमार्ग 544 जो पालघाट से गुजरता है।
नेशनल हाईवे 544 ये चेन्नई को कोच्चि से जोड़ता है, कोच्चि से जोड़ता है। और सेनकोटा दर्रा की बात करें, ये तिरुवनंतपुरम केरल की राजधानी पुरम को मदुरई से जोड़ता है, मदुरई से जोड़ता है। और नेशनल हाईवे की बात करें तो सात सौ चवालीस, सात सौ चवालीस गुजरता है। और इसकी लोकेशन की बात करें सेनकोटा दर्रा की, ये सेनकोटा दर्रा, सेनकोटा के उत्तर में कार्डमम की पहाड़ी और दक्षिण में नागरकोयल, नागरकोयल पहाड़ी। तो ये रहे कुछ प्रमुख पासेस और ये कुछ प्रमुख पासेस जो भारत में सबसे प्रमुख, जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, जिनके एग्जाम में पूछे जाने की सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो फिर से मैं एक रिवाइज कर करा दूं आपको प्रमुख पासेस के बारे में। उत्तर से चलते हैं। उत्तर में बाबूसार जम्मू का लद्दाख में स्थित है, बाबूसार, बुर्जी दर्रा और जोजिला, काराकोरम, ये लद्दाख श्रेणी में, लद्दाख में स्थित है। और पीर पंजाल, बानिहाल की बात करें, बानिहाल ये जम्मू कश्मीर में स्थित पासेस या दर्रे हैं। और फिर हिमाचल प्रदेश के दर्रों की बात करें, तीन प्रमुख दर्रे, रोहताक, रोहतांग दर्रा और बारालाचा, शिपकिला। फिर उत्तराखंड में आते हैं नीति दर्रा और नीति दर्रा, माना दर्रा, धर्मा दर्रा, लिम्पियाधुरा और साथ ही साथ लिपुलेख दर्रा। ये उत्तर भारत के। और सिक्किम में बढ़ते हैं। सिक्किम में तीन प्रमुख पासेस दर्रे, एक नाकुला, नाथुला और जेलेपला। फिर उत्तर पूर्वी भारत में देखें, उत्तर पूर्वी भारत में कुछ प्रमुख दर्रों की बात करें, बोमडिला और बोमडिला हो गई और यांगयाप, दीफू, पाकसाऊ और तुजू दर्रा। और दक्षिण भारत के तीन प्रमुख जो दर्रे हैं उस पर थालघाट, भोरघाट, पालघाट और सेनकोटा दर्रा। तो ये रही आज की क्लास जिस पे हमने आज भारत की आंतरिक पहाड़ी और प्रायद्वीपीय पहाड़ियों की चर्चा की और साथ ही साथ भारत के प्रमुख पासों की बात किया। तो ये क्लास आपको बेहतर ढंग से समझ आएगी, इसकी मुझे पूरी उम्मीद है। मैं आशा करता हूँ ये ये पेपर, ये क्लास आपके पेपर में काफ़ी मददगार साबित होगी। और ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे YCT books Official के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें। तो इसी के साथ मैं क्लास ख़त्म करने की इजाज़त चाहूँगा। नमस्कार।